आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल क्या दिया गया है कि दो बिंदु आवेश 20 माइक्रोकुलाम एवं 80 माइक्रोकुलाम एक दूसरे से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे हैं। इन दोनों को जोड़ने वाली रेखा पर 20 माइक्रोकुलाम से कितनी दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी, ये हमसे पूछा जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, ये हमने मान लिया 20 माइक्रोकुलाम का एक आवेश है, ये एक हमारे पास 80 माइक्रोकुलाम का एक आवेश है। ठीक है, ये एक दूसरे से कितनी दूरी पर रखे हुए हैं, 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे हुए हैं। ठीक है, यहाँ पर हम लोग बना लेते हैं, ये क्या है हमारे पास 10 सेंटीमीटर है, तो यहाँ लिख देते हैं आर बराबर क्या है, 10 सेंटीमीटर है। ठीक है, Q1 आवेश क्या है हमारे पास, 20 माइक्रोकुलाम है। ठीक है, Q2 आवेश क्या है हमारे पास, 80 माइक्रोकुलाम है। ठीक है, तो हमसे पूछ रहा है कि 20 माइक्रोकुलाम से कितनी दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी, तो हमने मान लिया कि x दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य होगी। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या बचेगा, ये हमारे पास बचेगा 10 माइनस एक्स। ठीक है, तो ये हमारा सेंटीमीटर में था, तो x भी अभी हमारा सेंटीमीटर में ही है। ठीक है, इसको बिंदु A नाम दे देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर यदि हमें विद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य करनी है तो इसका मतलब क्या हो गया कि इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी और इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी उसका परिमाण क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, क्योंकि इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी वो कुछ इस तरफ होगी, ठीक है, और इसके कारण जो होगी वो कुछ इस तरफ होगी। ठीक है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि धन आवेश से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, दूर होती है, तो इससे दूर ये हो गया और इससे दूर क्या हो गया, ये हो गया। ठीक है, तो यहाँ पर शून्य होने के लिए क्या होना चाहिए कि E1 का परिमाण जो है, ठीक है, वो किसके बराबर होना चाहिए, E2 के परिमाण के बराबर होना चाहिए। तो E1 की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये हो जाएगा हमारे पास एक बटे चार pi epsilon naught Q one बटे बीच की दूरी क्या है यहाँ पर x है, तो x का वर्ग हो जाएगा बराबर, यहाँ पर क्या हो जाएगा एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, यहाँ पर क्या हो जाएगा Q2 बटे, ठीक है, दस माइनस एक्स का वर्ग हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर इसको हम लोग हल करते हैं तो ये देखिए एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट कैंसिल हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा Q1 बटे एक्स स्क्वायर बराबर Q2 बटे, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाएगा दस माइनस एक्स का वर्ग हो जाएगा, ठीक है? तो यहाँ पर Q1 का मान हमें क्या दिया गया है? Q1 बराबर दिया गया है 20 माइक्रोकुलाम, ठीक है? नीचे क्या है? एक्स स्क्वायर है। Q2 का मान क्या दिया गया है? 80 माइक्रोकुलाम, ठीक है? और बटे में नीचे क्या है? 10 माइनस एक्स का वर्ग है, ठीक है? तो माइक्रोकुलाम से माइक्रोकुलाम कैंसिल हो गया, ठीक है? 20 चौके क्या हो गया? 80 हो गया, ठीक है? तो यहाँ पर फिर से लिख लेते हैं हम लोग एक बटे एक्स स्क्वायर बराबर चार बटे दस माइनस एक्स का वर्ग हो गया ठीक है? तो दोनों तरफ़ हम लोग क्या ले लेते हैं? वर्गमूल ले लेते हैं, वर्गमूल लेने पर, ठीक है? तो वर्गमूल लेंगे तो क्या हो जाएगा? देखिए यहाँ पर एक बटे एक्स हो जाएगा, चार का वर्गमूल क्या हो जाएगा? दो हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा? इसका वर्गमूल लेंगे तो स्क्वायर हट जाएगा तो दस माइनस एक्स बचेगा, ठीक है? तो यहाँ पर इसका तिर्यक गुणा कर देंगे, इसका इधर और इसका इधर तो क्या होगा? दस माइनस एक्स बराबर ये क्या हो जाएगा? दो एक्स हो जाएगा, ठीक है? तो इसको आगे हल करते हैं तो यहाँ से क्या आ जाएगा? दस बराबर ये माइनस एक्स इधर जाएगा तो प्लस एक्स हो जाएगा तो दो एक्स प्लस एक्स तीन एक्स हो जाएगा, ठीक है? तो यहाँ से x बराबर क्या आ जाएगा? दस बटे तीन हो जाएगा, यानी कि यहाँ से क्या आ जाएगा हमारे पास? तीन दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है? क्या आ जाएगा? तीन दशमलव तीन तीन सेंटीमीटर आ जाएगा। तो हम लोग देखते हैं, अगर विकल्प की बात करें तो वो मीटर में दिया हुआ है, ठीक है? तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ये x बराबर ये तीन दशमलव तीन तीन आया है, ठीक है? इसमें हम लोग क्या करेंगे, सौ का भाग लगा देंगे, तो ये क्या हो जाएगा, मीटर में बदल जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, जीरो दशमलव जीरो तीन तीन मीटर, ठीक है? तो अब यही हमारे प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, ठीक है? यही हमसे पूछा गया था, ठीक है? तो विकल्प देख लेते हैं, तो विकल्प नंबर सी हमारे इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, ठीक है? कि जो हमारा 20 माइक्रोकुलाम होगा, ठीक है, 20 माइक्रोकुलाम से जीरो दशमलव जीरो तीन तीन मीटर की दूरी पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, शून्य होगी, ठीक है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।